हेलो फ्रेंड्स, बहुत दिनों बाद आज फिर से एक वीडियो बनाने का मौका लगा है। कुछ व्यस्तताएं थीं और कुछ अलग-अलग शिविरों में भी जाना पड़ा, तो इसकी वजह से वीडियो बनाने का काम रह गया था। तो अभी हम फिर से आए हैं और कुछ नए पुराने सवाल हैं जिनके बारे में पहले से ही सोच के रखा था कि इनको आज नहीं तो कल इनको लेंगे और इनके ऊपर वीडियो बनाएंगे। तो कुछ सवाल हैं, तो पहला सवाल हम लोग सुनते हैं, उसके बाद उस पर बात करेंगे। क्या है पहला सवाल?
क्या अगले जन्म में जेंडर भी सेम होता है? हमने सुना है कि नेक्स्ट बर्थ में हमारा जेंडर चेंज नहीं होता, इसमें कितनी सच्चाई है?
देखिए, अभी पूछा है कि क्या अगला बर्थ में जेंडर चेंज होगा या नहीं होगा, और ये भी सुना है कि जेंडर चेंज नहीं होता। तो ये तो देखा गया है कि अगर कोई पुरुष है तो वो अगले जन्म में, पिछले जन्म में, पिछले जीवन में भी पुरुष अपने आप को पाता है और आगे भी हो सकता है कि वो पुरुष रहे। लेकिन क्या हम इसको ये माने कि ये एकदम फिक्स है, ये ऐसा ही होगा? तो मेरा ये कहना है कि ऐसा नहीं होता। हमने बहुत सारी महिलाओं को चेक किया पीछे जीवन में, वो पुरुष थी, ठीक पीछे के जीवन में भी पुरुष थी। ऐसी महिलाएं कई हमारे पास आई हैं। वैसे ही यानी पुरुष भी स्त्री के रूप में अपने आप को देखता है। तो देखिए, आत्मा को कहा गया, आत्मा जो है उसका कोई लिंग नहीं है, ना स्त्रीलिंग है ना पुल्लिंग है। आत्मा के बारे में ऐसा माना जाता है। तो आत्मा कभी पुरुष के रूप में भी जन्म ले लेती है, आत्मा कभी स्त्री के रूप में भी जन्म ले लेती है। हाँ, मोटे तौर पे ये माना गया है कि चूंकि सात जन्म पति पत्नी का साथ होता है तो सात जन्मों तक वो सेम उस पर रहते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत आगे पीछे कभी कभार हो सकता है कुछ विशेष कारणों से, लेकिन सात जन्म मोटे तौर पे वो रहते हैं। फिर ये भी हो सकता है कि सात जन्म के बाद अब पत्नी जो है पति बने और पति भाई साहब जो है पत्नी बन जाएं, तो ये भी हो सकता है। तो ये एक्सचेंज ऑफर चल सकता है। तो ये कहना ठीक नहीं होगा कि एक ही जेंडर लगातार रहता है, क्योंकि आत्मलोक में जब आप जाते हैं तो आपको किस तरह की चुनौतियों का सामना करने के लिए कहा जाए, किस तरह की चुनौतियों को आप स्वीकार करना चाहेंगे, आप क्या धरती पे आके या फिर से जन्म लेने के बाद किस तरह की चुनौतियां झेलने के लिए अपने आप को पाते हैं, उस पर निर्भर करता है कि आप किस तरह की योनि में या किस तरह के शरीर में आना पसंद करेंगे। तो मेरा ख्याल है आपका पहला प्रश्न का उत्तर तो हो गया है। अब दूसरा प्रश्न हम लोग लेते हैं। क्या है दूसरा प्रश्न?
क्या आप उस व्यक्ति की बातें रिकॉर्ड करते हैं जो पिछले जन्म में गया था? उसे कैसे पता चलेगा कि वो पिछले जन्म में क्या था? क्या रिकॉर्डिंग उसे उसके द्वारा बताई गई बातें बताएंगी?
देखिए, ये आमतौर पे हम लोग रिकॉर्डिंग तो नहीं करते, क्योंकि बहुत बार ये देखा गया है कि जब आदमी डीप हिप्नोसिस में जाता है तो उसकी आवाज़ काफ़ी धीमी हो जाती है। वो इतना धीमे बोलता है कि माइक में भी उसको रिकॉर्ड करना थोड़ा सा कठिन है, तो वो बहुत धीमी आवाज़ व्यक्ति की हो जाती है। तो पूरा और फिर सेशन जो है तीन घंटे चार घंटे कुछ भी चल सकता है, चार साढ़े चार घंटे भी सेशन हुए हैं। तो ऐसी स्थिति में इतना लंबा रिकॉर्ड करना संभव नहीं होता है। हाँ, लोग मांगते हैं कि हमने एक Past Life Regression करवाया है, इसके लिए हमें दिखाना है, दोस्तों को दिखाना है, घर में दिखाना है, तो उसके लिए वो मांगते हैं कि छोटा सा रिकॉर्डिंग हमारा करवा दीजिए तो हम दिखा पाएँ लोगों को। आप लोग वो यूट्यूब पे देखते भी हैं उस तरह के कुछ वीडियोस जो आप देखते हैं वो उसी तरह के वीडियो हैं, तो उसको आ, कुछ रिकॉर्ड किया जाता है। हाँ, कुछ जगहों पर पर्पजली कुछ कुछ खास वीडियो को रिकॉर्ड हम लोग करते हैं कुछ ज़्यादा समय के लिए, लेकिन इसके बावजूद हम पूरा ए टू जेड अगर रिकॉर्ड रिकॉर्ड करने की बात करेंगे तो हम लोग ये नहीं करते। अब रहा सवाल, आपका सवाल है कि अगर आप रिकॉर्ड नहीं करते तो फिर जो पिछला जीवन देख रहा है उसको कैसे पता चलेगा कि वो क्या था, क्या कर रहा था, उसका जीवन कैसे बीता। तो आपको बता दें कि पिछला जीवन जो लोग देखते हैं उसमें से उनको लगभग सभी बातें याद रहती हैं, लगभग सभी बातें। ये ऐसा तो है कि वो सपने की तरह तो है कि आप सपना देखते हैं और सारी चीज़ें आप देखते हैं, उसमें कुछ बातें आपको याद रह जाती हैं, लेकिन ये सपने से कहीं ज़्यादा है। पूर्व जन्मों को देखना सपने का अनुभव नहीं है, सपने से कहीं ज़्यादा अनुभव है। क्योंकि सपने को तो आप भूल जाते हैं। आप सपना का तो हाल ये है कि आप बिस्तर से उठते हैं, चार कदम चलते हैं, आप पानी एक गिलास पी नहीं पाते, आप भूल जाते हैं कि क्या क्या सपना देखा था। फिर आप जोर लगाते हैं, देखें, मुश्किल से एक आध कोई दृश्य, एक आध कोई बात जो बहुत महत्वपूर्ण हुई होगी वो बात आपको याद आती है, बाकी सब आप भूल जाते हैं। लेकिन Past Life Regression करते हैं तो हमको लगभग सभी बातें याद रहती हैं। कुछ एक आध बातें अगर कोई भूल जाए तो हम उसे नोट कर लेते हैं, हम डायरी में नोट ज़रूर करते हैं कि ये क्या बता रहा है, तो आगे पीछे वो काम भी आता है, वो जो नोट्स बनते हैं वो काम आते हैं। तो वो नोट्स रहते हैं, अगर वो कुछ एक आध बात जो बहुत बहुत महत्वपूर्ण बात है अगर वो मिस कर रहा है तो फिर हम उसको बता देते हैं कि ये बात भी है जिसको तुम्हें याद रखना है, आगे चल के तुम्हारे जीवन के लिए काम की बात होगी, तो उसे याद हो जाता है। तो इसकी कोई फ़िक्र नहीं करनी है कि रिकॉर्डिंग हुआ कि नहीं हुआ, आपको याद रहती है। और मज़े की बात बताऊं, आपको हमेशा याद रहेगी। आप ये समझिए कि जैसे बचपन के दिनों में आपने कोई बड़ी कोई बात की, कोई अच्छा कोई काम किया और आपको वो दृश्य आपके जीवन में आज भी आपके पास है। आप 20 साल के होंगे, 30 साल के होंगे, 40 के होंगे, 50 के होंगे, लेकिन बचपन का वो 10 साल की उम्र का या वो 15 साल की उम्र की कोई बात आपको अभी भी याद है और लगभग एग्जैक्ट वैसे ही याद है। तो ये इसी तरह की मेमोरी बनती है। तो इसमें कोई भूलने जैसी कोई बात नहीं है। तो मेरा ख्याल है आपने समझ लिया कि इसमें कोई दिक्कत नहीं है, रिकॉर्ड ना भी हो आपको पूरा याद रहता है और अच्छी तरह से याद रहता है। आगे का सवाल क्या था?
लेकिन ओशो ने तो कहा है कि पिछले जन्म की यादें असल से भी ज़्यादा असली महसूस होती हैं, जिन्हें झेलना बहुत कठिन होता है।
हाँ, ओशो ने Past Life Regression के बारे में बहुत बातें की हैं और उन्होंने अपने लोगों को कहा है कि उनको Past Life Regression करना चाहिए, देखना चाहिए। पर उन्होंने एक ध्यान के हिसाब से विधि भी बताई है कि आप ध्यान के ज़रिए कैसे पास्ट लाइफ को देख सकते हैं, और वो विधि थोड़ी साधना की ज़रूरत है, मेहनत की ज़रूरत है, धीरे-धीरे वो लेके जाती है ताकि आपको कोई डिस्टर्बेंस ना हो। चूँकि वो विधि आपको खुद ही करना है, जब आप खुद ही अपने ऊपर प्रयोग कर रहे हो, वहाँ नियंत्रण करने के लिए कोई नहीं है। देखिए, अभी जब हम आपको पास्ट लाइफ में लेके जाएंगे तो नियंत्रण करता हम हैं, हमारे हाथ में आपकी चाबी है, कंट्रोल आपका हमारे हाथ में है। तो हम जब देखेंगे कि कंट्रोल से बाहर आप होने जा रहे हैं तो आपको हम ठीक कर देंगे, तुरंत कंट्रोल में ले आएंगे। लेकिन जब आप स्वयं कर रहे हो, खुद के ऊपर प्रयोग कर रहे हो, तो वहाँ पर कंट्रोल करने वाला कोई नहीं है। अब आप ही कंट्रोल करने वाले हैं, माने आप ही गाड़ी हैं और आप ही ड्राइवर हैं, फिर ये दिक्कत होने की संभावना रहती है। इसलिए ओशो ने ये प्रयोग बताए हैं और बहुत धीरे-धीरे ये लेके जाता है ताकि आप ठीक से उसको देख सकें पूरे नियंत्रित ढंग से। पर उसके बारे में उन्होंने कभी भी सार्वजनिक रूप से उस पूरी पद्धति को नहीं समझाया। मोटे तौर पे कुछ बातें बताई हैं कि आप इस तरह से करिए तो आपको ये एहसास होगा। अब हाँ, ये बताया उन्होंने कि एकदम रियल, कई बार जैसा अभी आपने सवाल किया कि असल से भी ज़्यादा असल, वो दरअसल असल से ज़्यादा असल जैसा कुछ नहीं, कहने की बात थी समझाने के लिए, एक मोटे तौर पे आप जल्दी से समझ जाएं इसके लिए ये बात है। असल तो असल ही है भैया। अब असल जो है, ऐसा होता है कि जब आप देखेंगे कि आप अगर हम, आप हमारे वीडियोस को देखते होंगे तो देखेंगे कि जब हम कुछ वीडियोस ऐसे हैं जिसमें आप देख पाएंगे, तो जब पास्ट लाइफ में लेके जाते हैं लोगों को, तो लोगों की जो अंदर वहाँ पर जाने के बाद जो भावनाएं होती हैं, जो भावनाएं प्रकट होती हैं, वो भावनाएं पूरा वही, वो व्यक्ति वहीं पहुंच जाता है, उसी जगह पे पहुंच जाता है। वो भूल जाता है कि वर्तमान में वो रामलाल है, बल्कि वो देख रहा होता है कि अगर वो श्यामलाल नाम का आदमी था, 1950 में था, तो श्यामलाल के साथ जो घटना घटी उसको पूरा महसूस करता है और उसके हिसाब से वो रोता है या हंसता है या दूसरी एक्टिविटी करता है।
तो ठीक है, वो असली जैसा ही लगता है उसको, और देखिए याद भी रहती है उसको, तो असल है तभी तो याद है, नकल कभी भी याद नहीं रहेगा, सपना कभी भी याद नहीं रहेगा, आपने जो कल्पना की वो कभी भी याद नहीं रहेगा। मैं देखता हूँ कमेंट्स में कुछ लोग कहते हैं कि वो तो कल्पना हो सकती है हमारे मन की, हमारे मन में कहीं दुबी छुपी बात रही होगी, वही वहाँ पर हिप्नोसिस के दौरान प्रकट हो गया। ऐसे लोगों को मेरा कहना है कि भाई साहब ऐसा कुछ भी नहीं है, आपकी कल्पना प्रकट नहीं होती। आपकी कल्पना जब प्रकट होती है सपने में तो आपको याद नहीं रहता हमेशा के लिए। आप अपने मन में जो कल्पना रखते हैं, कभी-कभी आप झपकी मारते हैं तो भी वो दिखता है, तो क्या वो याद रहता है आपको? नहीं रहता। लेकिन पास्ट लाइफ करते हैं तो आपको पूरी बात याद रहती है, और आज याद रहेगी, 25 साल बाद भी याद रहेगी, आप भूल नहीं सकते उसको। तो वो वैसे ही याद रहती है जैसे इस जीवन में आपको अपने जीवन की घटनाएं याद हैं, कब क्या हुआ था वो याद है, आपने कब क्या बड़ी चीज़ें की थी वो याद है। उसी तरह से आपकी ये पास्ट लाइफ की मेमोरी भी आपके इसमें रहती है और आपको याद रहती है अच्छी तरह से। तो मैं ये बता रहा था कि जब वो घटना घटती है पास्ट लाइफ की, आप पास्ट लाइफ में जाते हैं तो वहाँ जो पास्ट लाइफ में जो भी इमोशंस हैं आपके, चाहे वो हंसने के हों, रोने के हों, गाने के हों, दूसरी तरह के इमोशंस हों, वो सारा कुछ प्रकट होता है शरीर के साथ, इसी शरीर में प्रकट होता है। तो आपको एकदम पूरा वो भाव आएगा। ठीक है, अगर भाव अनियंत्रित हो तो हम उसको नियंत्रित कर लेते हैं, पर आएगा। अब झेलना मुश्किल है, ऐसा आपने कहा, झेलना मुश्किल नहीं है, दरअसल आपके पास कोई कंट्रोलर नहीं है। समझिए कि आप जो है पिछला जीवन देख रहे हैं अकेले ध्यान के सहारे और उस बताई गई विधि के सहारे देख रहे हैं। अब आपने देखा कि आपके साथ कुछ मारपीट हो रही है और आपको बहुत गुस्सा आ रहा है और बहुत क्रोधित हो गए हैं आप, और आप भी उसका जवाब दे रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में आप हाथ पैर पटकेंगे, कुछ कुछ करेंगे। अब ये नियंत्रण कौन करेगा आपको? आप तो भिड़ गए, शुरू हो गए, तो ये नियंत्रण करने के लिए आपके पास कोई नहीं है। ऐसी स्थिति में कुछ आपको दिक्कतें हो सकती हैं, आमतौर पे नहीं होती, लेकिन फिर भी अगर कोई नहीं हो आपको संभालने वाला तो हो सकता है कुछ बात इधर उधर हो जाए, आप हाथ इधर उधर चला दें, कहीं आजू बाजू दीवार में लग जाए, कहीं बिस्तर में लग जाए, पलंग में लग जाए, कुछ ऐसा हो सकता है। तो ये है कि अकेले करने के बजाय अगर कोई कंट्रोल करने वाला व्यक्ति हो तो अच्छा है। दूसरा ये है कि अकेले करने की जो बात है कि आप ओशो ने जो विधि बताई उसमें आप करते हैं, साधना है वो, आपको बहुत गहरे ध्यान साधना चाहिए और उसके बाद फिर धीरे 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 आप पीछे की ओर जाते हैं। जैसे आज आप बैठे हैं तो आप बीते हुए कल को क्या हुआ उसको याद करते हैं, फिर परसों बीते हुए परसों क्या हुआ उसको याद करते हैं, फिर बीते हुए हफ्ते में क्या हुआ वो याद करना है, बीते हुए महीने में क्या हुआ वो याद करना है। ऐसे आप धीरे धीरे पीछे जाते हैं क्रमशः, है ना। तो अल्टरनेट डे को आप याद करते हुए पीछे जाते चले जाते हैं। तो ये थोड़ा सा समय का भी मामला है, टाइम टेकिंग चीज़ें हैं। लेकिन हिप्नोसिस के ज़रिए आप जो चीज़ आप यहाँ छः महीना साधना करेंगे वो चीज़ आप यहाँ पर छः घंटे में सब देख दुखा के पूरा सब कुछ कर लेंगे आप। तो ये फ़र्क है हिप्नोसिस में। और चूंकि एक कंट्रोलर आपके हाथ में है, आपके पास एक कंट्रोलर है, तो कहीं कोई दिक्कत नहीं होती, बल्कि बहुत आसानी से आप वो चीज़ें देख सकते हैं। और जहाँ पे ऐसा लगता है कि झेलना मुश्किल है तो कंट्रोलर है ना आपके पास, वो आपको कंट्रोल कर लेता है। जो हिस्सा ऐसा लगता है कि ये झेल नहीं सकेगा, इस हिस्से में इसको बहुत ज़्यादा दिक्कत है, तो वो उस हिस्से से आपको पार करवा देता है। माने वो हिस्सा स्किप नहीं करेगा, वो देखने देगा आपको, लेकिन आपको उस हिस्से से ज़रा सा ऐसा रखेगा, तोड़ देगा कि आप उसके दर्द को, उसकी पीड़ा को, उसके इमोशंस को महसूस नहीं करेंगे। तो इस तरह से आप, ये है कि कंट्रोलर होने से आप बिना किसी परेशानी के पिछला जन्म अपना देख सकते हैं। तो इसलिए आप इस वक्त की फ़िक्र ना करें कि झेल पाएंगे नहीं झेल पाएंगे। हाँ, अकेले करने की कोशिश ना करें, ये मेरी हिदायत है।
क्या Past Life Regression से Meditation में कोई लाभ होगा? अगर हाँ तो कैसे?
तो पूछा है कि Past Life Regression से Meditation में कोई फ़ायदा होगा। हमने देखिए, हमने बहुत बार इस बारे में बात की, हम पहले भी बात करते रहे हैं कि आ, सभी तरह के आध्यात्म जगत के योगियों ने, मुनियों ने, ऋषियों ने, संतों ने इस बात को पसंद किया है कि उनके साधक पास्ट लाइफ देखें अपना। ऋषि मुनि और जो सिद्ध महापुरुष हुए हैं, संत हुए हैं, उन्होंने कहा है कि आप अपना पिछला जीवन देखिए, पिछला जीवन ज़रूर देखना चाहिए। और हमने तो ये महसूस किया है कि आप जब अगर आप ध्यान साधक हैं और आप ध्यान साधना कर रहे हैं, तो हमने अपने अनुभव से ये महसूस किया है कि जो ऊंचाई ध्यान में, जो ऊंचाई ध्यान धीरे धीरे आपको एक ऊंचाई की ओर लेके जाता है। ध्यान आपके भीतर एक समझ, एक बोध घटित करता है, आपको आपकी दृष्टि को चेंज करता है। आप जैसा देखते हैं, आप जैसा सोचते हैं, आप जैसा विचारते हैं, उससे आपको बदलता है ध्यान। तो हमने ये महसूस किया कि अगर आप हिप्नोसिस के ज़रिए चीज़ों का प्रयोग करते हैं तो वो बहुत तेज़ गति से आपको लाभ मिलता है। जो चीज़ें आप ध्यान में छः महीने में करते हैं, मुझे लगता है कि आप पंद्रह दिन में भी ध्यान प्रयोग करेंगे तो वो चीज़ें आप पा जाएंगे। कई सालों की चीज़ों को आप कुछ महीने में पा जाएंगे। इतना फ़र्क है, इतना ज़बरदस्त फ़र्क है। और आज नहीं तो कल आप देख लीजिएगा, ये बात होगी कि लोग जो है Meditation के साथ हिप्नोसिस के ऐसे प्रयोग करवाना चाहेंगे, क्योंकि उसमें समय लगता है और उसी को आप पार कर सकते हैं हिप्नोसिस के जरिए। अब रहा सवाल Past Life Regression और Meditation का संबंध। देखिए, Meditation करने वाले मोटे तौर पे वो लोग होते हैं जो आध्यात्मिक होते हैं, जिनको थोड़ी मन की शांति चाहिए, या जो लोग दिन भर तनाव में रहते हैं तो ज़रा पाँच मिनट का ध्यान कर लिया जाए, वो उनकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ। वो लोग पाँच दस मिनट बीस मिनट बैठते हैं, लेकिन जो गंभीर किस्म के साधक हैं, मोटे तौर पे ज़्यादातर Meditation करने वाले आध्यात्मिक लोग होते हैं। आध्यात्मिक व्यक्ति का लक्ष्य क्या होता है? आध्यात्मिक व्यक्ति का लक्ष्य होता है अपने आप को जानना, ये संसार क्या है इसको जानना, ये संसार से मेरा क्या संबंध है इसको जानना, मैं कौन हूँ इसको जानना। तो आध्यात्मिक साधक के भीतर हमेशा इसी तरह के सवाल गूंजते हैं। ये जो Past Life Regression की प्रक्रिया है, इससे क्या होगा? आप देखिए, जब आप रात को सोते हैं और आप सपना देखते हैं, सपने से जब आप जागते हैं, आप सपना देखते हैं कि आप सपने में हवाई जहाज़ में चल रहे हैं, आप बहुत बड़े महल के मालिक हैं, आप राजा हैं, आप ये हैं वो हैं, तमाम चीज़ें। लेकिन जैसे ही सपना टूटता है, आप क्या रोते हैं, छाती पीटते हैं कि मेरा ये महल खो गया, कि मेरा राजपाट खो गया, कि मेरा हवाई जहाज़ खो गया? कोई परेशान होते हैं? बिल्कुल एक तिनका बराबर भी आप परेशान नहीं होते। आप जैसे ही जागते हैं, देखते हैं सपना, अच्छा ठीक है, सपना था, ठीक है, जिक्र कर सकते हैं कि यार मैं सपना देखा, उसमें मैं राजा था, इतना ही तो, इससे ज़्यादा क्या? आपको ज़रा भी फिक्र नहीं होती कि उस सपने में महल था उसका क्या होगा, आप बेफिक्र रहते हैं। ऐसे ही ऐसे ही जब आप पिछला जीवन देखने लगते हैं तो वर्तमान जीवन भी आपको सपने की तरह भासने लगता है। दो चार पाँच बार मैं हमेशा कहता हूँ कि चार पाँच बार देखना चाहिए अगर कोई आध्यात्मिक लक्ष्य लेके चल रहा है तो। समस्याएं लेके आया है तो तो एक बार में, कई बार मोटे तौर पे एक बार में ही चीज़ें दिख जाती है, वो समझ जाता है, तो उसके वर्तमान जीवन की कोई समस्या हल हो जाती है। लेकिन अगर आध्यात्मिक लक्ष्य है तो पाँच बार छः बार करना चाहिए, ये बहुत फ़ायदा करेगा। तो धीरे धीरे संसार से आप आपका जुड़ाव ख़त्म होने लगता है। जैसे आप सपने से अपना जुड़ाव ख़त्म कर चुके होते हैं, ऐसे ही आप संसार से भी जुड़ाव ख़त्म कर लेंगे। और फिर जब ये शरीर छूटेगा तो आप क्या सोचते हैं, आपको क्या लगेगा? ऐसे ही लगेगा जैसे सपना देखा था। सपना देखा था कि मैं फलाना रामलाल नाम का व्यक्ति था, ये ये था, ऐसा ऐसा मेरा था, ये परिवार था, ये था, बस वो सपना जैसा ही लगेगा जब ये शरीर छूटेगा तो। तो इस जीवन को जिसे आप बहुत गंभीरता से ले रहे हैं, बहुत पता नहीं इसके लिए क्या क्या कर रहे हैं, कितने परेशान हो रहे हैं, दूसरों को परेशान कर रहे हैं, तो सब तरह की चीज़ें आपने इस जीवन में कर रखी हैं। ये छूटेगा तो आपको लगेगा कि अरे मैं तो सपना देख रहा था, जागेंगे कहीं और। तो ये सपना था और वो वैसे ही थोड़ी देर में आप भूल जाएंगे, जैसे कि इस सपने को भूल जाते हैं जब आप सोकर उठते हैं। वहाँ भी आप सोकर उठेंगे और आपको लगेगा कि अरे मैं तो सपना देख रहा था। तो इसलिए वो सपना मरने के बाद आपको सपना लगे, उससे अच्छा है कि आप यहीं देख लीजिए कि ये सपना है। तो जब आप जान जाते हैं कि सपना, देखिए आपको बहुत बार सपने में भी पता चलते रहता है कि मैं सपना देख रहा हूँ, ये कमाल की बात है। और मेरे ख्याल से सबके साथ ये घटना घटती है कि वो जान रहा होता है कि वो सपना देख रहा है। ऐसे ही जब आप जान जाते हैं कि ये जीवन एक सपना है, इस शरीर में मैं हूँ लेकिन ये सब कुछ एक सपना है। तो आप सोचते हैं बहुत गंभीरता से आप चीज़ों को नहीं लेते। मतलब ये है कि आप दिन में अगर दस बार गुस्सा करते हैं तो देखेंगे कि वो चार बार हो गया, फिर दो बार हो गया, फिर एक बार हो गया, फिर दो दिन में एक बार हो गया, फिर चार दिन में एक बार हो गया, फिर दस दिन में एक बार हो गया। इस तरह से वो फ्रिक्वेंसी उसकी कम होती चली जाती है। ऐसे ही बाकी चीज़ों के बारे में भी अहंकार तो धीरे धीरे विदा होने लगता है। आप मैं कुछ हूँ, ये जो अकड़ है ना, मैं, ये मैं भी धीरे धीरे नमस्ते होने लगता है। तो इसके बहुत फ़ायदे हैं, तो ज़रूर देखना चाहिए। अगर कोई आध्यात्मिक दुनिया में आगे बढ़ना चाहता है, मद-, इसमें जो है Meditation के ज़रिए आगे बढ़ना चाहता है, तो मैं तो यही कहूँगा कि अगर आप ध्यान साधक हैं और आपका ध्येय ध्यान है, आप हर कीमत पे ध्यान करना चाहते हैं, अगर आपने ऐसा कुछ सेट किया है तो फिर पूरी कोशिश करके अपना पिछला जीवन ज़रूर देखना चाहिए। सभी सिद्ध महापुरुषों ने, साधकों ने, संतों ने अपने शिष्यों के लिए Past Life Regression की सिफारिश की है, इसीलिए की है कि जीवन एक सपने की तरह लगने लगता है, समझ आ जाता है। फिर जो हम कहते हैं ना सपना ये संसार, आप समझ जाते हैं इसका क्या मतलब है, आप समझ जाते हैं कि संसार को एक लीला है, माया है, ऐसा कहने का क्या मतलब है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और कोई सवाल है?
सर, क्या Meditation करने वाले ही Past Life Regression करा सकते हैं?
अच्छा, तो सवाल ये है कि जो लोग अपना पिछला जीवन अगर आप देखना चाहते हैं तो क्या Meditation करना ज़रूरी है? ये सवाल है, यही है सवाल। तो मैं ये कहूँगा कि Meditation आप नहीं भी करते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप आराम से Past Life Regression करवा सकते हैं, जा सकते हैं। इमोशनल व्यक्ति हैं तो जल्दी जाएंगे, थोड़े तार्किक हैं, लॉजिक हैं, बहुत लॉजिक बिठाते रहते हैं, हर जगह तर्क लगाते रहते हैं और चीज़ों को जल्दी से एक्सेप्ट नहीं करते और मैं केंद्रित हैं आप। अगर आप मैं केंद्रित हैं कि मैं, मैं कुछ जानता हूँ, मैं कर सकता हूँ, मैं वो कर सकता हूँ, मेरा ये मेरा वो, इस तरह की चीज़ें अगर आप करते हैं तो थोड़ा थमिए, थोड़ा अभ्यास करिए ध्यान का, मैं ये कहूँगा। तो अगर आप तार्किक व्यक्ति नहीं हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा तर्क नहीं करते, अगर आप मैं मेरा ऐसा कुछ दिखाने का भाव आपके अंदर नहीं रहता, आप अहंकार थोड़ा आपका कम है, तो तुरंत देखेंगे, आप ध्यान नहीं करते तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप तुरंत हिप्नोसिस में जाएंगे और अपना पास्ट लाइफ देख पाएंगे। लेकिन जो लोग थोड़े से तार्किक होते हैं और तरह तरह की, जैसा मैंने कहा, उस तरह से भाव रखते हैं अपने भीतर, बहुत सारे लोग ये भी भाव रखते हैं कि अच्छा ये क्या मुझे दिखाएगा, मैं तो पता नहीं मेरे को ये सम्मोहित कर पाएगा कि नहीं पाएगा। कुछ लोग ये सोचते हैं मैं कहाँ होऊंगा, मैं तो कुछ अलग हूँ, जानकार हूँ। तो ये सब इस तरह का सोचने वाले लोग, इस इनसे मेरा आग्रह है कि ये लोग मत ही कराएं, ना ही आएँ तो अच्छा है। बेवजह अपना समय वेस्ट करेंगे और उसमें पैसे भी खर्च करेंगे, उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा उनको। लेकिन जो लोग तार्किक नहीं है, अहंकारी नहीं है, बहुत मैं और मेरा नहीं करते हैं और ध्यान नहीं करते तो भी चलेगा, उनको दिखेगा और आसानी से दिखेगा। फिर भी अगर आपको लगता है कि कौन आदमी इसको देख सकता है, कौन नहीं देख सकता, तो हमारा एक वीडियो है जिसमें हमने बना रखा है कि पास्ट लाइफ कौन देख पाएगा और कौन नहीं देख पाएगा, उसको देख लें तो आपको साफ-साफ समझ में आ जाएगा कि आप देख पाएंगे कि नहीं देख पाएंगे। उसके बाद ही आप अपना कहीं भी सेशन बुक करना चाहें तो उसके बाद बुक करें। तो एक चीज़ इसमें और मैं कहना चाहूँगा कि ध्यान करना ज़रूरी नहीं है, लेकिन ध्यान करने वाला व्यक्ति चूंकि एक टारगेट लेके चलता है, एक लक्ष्य लेके चलता है, इसलिए उसको देखना चाहिए, ऐसा मानते हैं। और दूसरी बात यह है कि ध्यान करने वाला व्यक्ति चूंकि सरल होने लगता है, ध्यान आदमी को सरल बनाता है, तो सरल होने के कारण वो आसानी से अपने पिछले जन्मों में प्रवेश करता है। शायद उनके जो हम कहें स्पिरिचुअल जो उनके मास्टर्स हैं, जो इनविजिबल मास्टर्स हैं उनके, वो उनको हेल्प करते हैं जल्दी से उतरने में, क्योंकि वो जानते हैं कि ये साधक है, ये ध्यान कर रहा है, ये मेहनत कर रहा है संसार में, तो उसे उसको पीछे जीवन दिखाने में वो मदद, उसकी थोड़ी सी ऊपर से भी मदद हो जाती है, ऐसा मुझे लगता है। तो ध्यान करना ज़रूरी नहीं है अगर आप पास्ट लाइफ करवाना चाहते हैं तो, लेकिन हाँ ध्यान करते हैं तो उससे फ़ायदा होगा। ठीक है, तो आज इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। और कोई सवाल हो तो आप लोग ज़रूर लिखते रहिए, तो आपके सवालों को लेके हम फिर आगे बात करते रहेंगे। वीडियो इस बार काफ़ी देर से हम बना पाए क्योंकि कुछ व्यस्तताएं ऐसी आ गई थी, और कोशिश करेंगे कि अब आपको वीडियो लगातार मिलता रहे। और एक आध शिविर में क्या हुआ इसके बारे में भी हम वीडियो आपको दे देंगे, तो शिविर का भी आप थोड़ा सा झलक देख पाएंगे वहाँ किस तरह की चीज़ें हुई हैं। और ये वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है तो इसको कृपया लाइक कर दीजिए, शेयर भी करिए, और हाँ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो आज बस इतना ही, नमस्कार।